Everyone, welcome to Fresh Learning Academy. आज फिर आप लोगों के लिए एक JOB update है। इस JOB update में भी अच्छी बात यह है कि इसमें EXPERIENCED भी अप्लाई कर सकते हैं और FRESHERS भी। कई सारे पोजीशन ऐसे हैं जिसमें 0 टू 1.5 इयर्स के एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है और किसी किसी पोजीशंस में 2.5 से लेकर 3 टू 4 इयर्स का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। तो जो भी इंजीनियरिंग के फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है इस कंपनी में जॉब अप्लाई करने के लिए। कौन सी है कंपनी, आपको कैसे करना है अप्लाई, इसके लिए आप पूरा वीडियो जरूर देखिए। आपको डायरेक्ट लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, जहां जाकर आप इस कंपनी के करियर पेज पे डायरेक्टली पहुंच सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो ये JOB OPENINGS हैं बहुत सारी प्रोफाइल्स के लिए, जहां पर अलग-अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, अलग-अलग डोमेन है जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो देख लेते हैं कौन से हैं वो एरियाज, कौन सी है वो पोजीशंस जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। तो जॉब वैकेंसीज के लिए आप मेरे सारे वीडियोस को ज़रूर देखें, क्योंकि मैंने बैंकिंग से लेकर IT industry, software industry, हर तरीके के वीडियोस पोस्ट किए हैं। भले ही वो कस्टमर सर्विस एसोसिएट की प्रोफाइल हो, डेटा एनालिस्ट की प्रोफाइल हो, रिमोट जॉब्स हो, part time jobs हो, फुल टाइम जॉब्स हो, हर तरह के जॉब्स के बारे में मैंने वीडियोस बनाए हैं। तो आप प्लीज एक बार कंप्लीट प्लेलिस्ट को जरूर चेक करें। तो देख लेते हैं कौन से हैं वो पोजीशंस जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। Software developer Android, content writer, three D animator, software developer, QA quality analyst, designer, UI UX designer. Experience आप देख सकते हो अलग-अलग हैं, आप इन पोजीशंस के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके साथ ही कई सारे और भी पोजीशंस हैं। Senior software developer Python, software developer Ruby on Rails, software developer PHP, business development executive, trainee business development executive, यहाँ पर FRESHERS अप्लाई कर सकते हैं। Software developer iPhone, software developer SharePoint, senior software developer Java, जिनको 4 टू 5 इयर्स का एक्सपीरियंस है, इस पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब देख लेते हैं कौन सी है कंपनी और कैसे आप कर सकते हो अप्लाई। तो कंपनी का नाम है CIS, जिसका टैगलाइन है वी मेक इट पॉसिबल। तो CYBER INFRASTRUCTURE जो है वो number 1 technology solution provider है, जो अश्योर करता है कि उसके क्लाइंट्स को सुपर्ब सेटिस्फैक्शन मिले जो भी वो काम उनको करके देते हैं। इस कंपनी का जो स्टैब्लिशमेंट हुआ था ये 7 नवंबर 2003 में हुआ था, CYBER INFRASTRUCTURE प्राइवेट लिमिटेड के नाम से। ये CMMI level 3 certified organisation है और ये largest technology service provider company के रूप में उभरा है सेंट्रल इंडिया में, जिसकी वैल्यू ओवर 50 मिलियन है। तो इनके पाँच ऑफिसेज हैं पाँच कंट्रीज में, हाईली कॉम्पिटेंट और प्रोफेशनल टीम है इनके पास 550 प्लस प्रोफेशनल्स के लिए जो हमेशा cutting edge application development projects पे काम करते रहते हैं। ठीक है, तो आज की जो ये वैकेंसीज है वो इंडिया लोकेशन के लिए है। जब आप अप्लाई करेंगे तो उसके बारे में आपको ज़्यादा डिटेल्स पता चल जाएगी। तो CIS है market leader and the leading IT and consulting company that is helping clients globally. इसके साथ ही एक मैं वीडियो और पोस्ट करूँगी, आप उसको चेक कर लो अगर आपको और डिटेल्स चाहिए कंपनी के बारे में, या फिर कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट को जरूर जाकर चेक कर लो। तो अब सीधा चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर और देखते हैं ओपनिंग्स के बारे में और आपको कैसे अप्लाई करना है। तो हम आ गए ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ CIS में, ठीक है, और यहाँ पर आप जैसे ही C I S dot C I S in dot com, ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो डायरेक्ट आप करियर्स वाले पेज पे ही पहुंच जाएंगे। यहाँ पर आप देखोगे करंट ओपनिंग्स लिखा है यूनाइटेड स्टेट्स और इंडिया, क्योंकि ये दो जगह है जहाँ पर CIS के ऑफिसेज हैं या CIS काम करती है। तो आपको यहाँ पर जाना है इंडिया पे। इंडिया पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे सारे पोजीशंस दिए हुए हैं। अगर आप ऑल पे क्लिक करते हैं और अगर आप कोई स्पेसिफिक पोजीशन के लिए देख रहे हैं, जैसे कि डिजाइनिंग के लिए या फिर आप you know business development की प्रोफाइल के लिए सर्च कर रहे हैं, ITs, others, internet marketing, JavaScript, human resource, तो आप अपने हिसाब से इन पर्टिकुलर, अ, जो है इस पे लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। यहाँ मैं आपको सारी ओपनिंग्स के बारे में बता रही हूँ, तो मैंने ऑल पे क्लिक किया था। ये सारी ओपनिंग्स हैं और हर एक एज, अ, you know group के लिए ओपनिंग्स है। एक्सपीरियंस भी वैरी करता है, तो कोई एक्सपीरियंस कहीं पर डेढ़ से दो साल के बीच चाहिए, कहीं पे तीन से पाँच साल की, अ, अ, रिक्वायरमेंट है एक्सपीरियंस की, तो आप अपने हिसाब से देख सकते हो। यहाँ पे कई सारे ऐसे पोजीशंस भी है जहाँ पर फ्रेशर्स भी इनवाइटेड हैं, जैसे कि ये है trainee software developer Python, experience required zero to ten months of freshers. तो जो भी फ्रेशर्स हैं, इंजीनियरिंग, अ, फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं, वो ट्रेनी सॉफ्टवेयर डेवलपर के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर डेवलपर के लिए भी एक से तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। और अगर आप Ruby on Rails, uh, you know software developer हैं तो experience required six month to two point five years के बिटवीन है। ये सारे पोजीशंस आप यहाँ पर देख लो, ठीक है। ट्रेनी बिजनेस डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव, तो एमबीए प्रोफाइल के लोग भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के साथ साथ सीएसआईटी के स्टूडेंट्स तो अप्लाई कर ही सकते हैं। तो आप यहाँ पर जैसे जाओगे, आप जिस भी आपको प्रोफाइल के लिए अप्लाई करना है वहां पर व्यू मोर और अप्लाई now का ऑप्शन दिया गया है। व्यू मोर पे आप, अ, व्यू मोर, अ, पे अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं हम। जैसे आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे आपको कुछ इस तरीके का पेज दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको आपका मेल आईडी डालना है। मैंने इस चीज़ को एक बार पहले चेक कर लिया है, इसलिए आपको मेरी एंट्रीज यहाँ पर दिखेगी। तो यहाँ पर मैंने अपना मेल आईडी डाला। उसके बाद आप जैसे ही लॉगिन पे करोगे यहाँ पर आपको आपका फ़ोन नंबर डालना है। मैंने अपना फ़ोन नंबर भी यहाँ पे पहले से डाल के रखा है। फिर जैसे आप अपना फ़ोन नंबर एंटर करोगे आपको वो एक ओटीपी भेजता है। तो आपको ओटीपी जैसे ही मिल जाता है उसके बाद आपको यहाँ पर ओटीपी एंटर करना है और लॉगिन करना है। जैसे आप लॉगिन करोगे तो आपको एक पेज दिखेगा, ठीक है, जहाँ पर आपसे आपकी सारी डिटेल्स मांगी गई हैं। अब मेरे को मेरे फ़ोन पे आ गया है ओटीपी, ये ओटीपी है जो मैं डाल रही हूँ। फिर आपको लॉगिन करना है। फिर यहाँ पर एक पूरा प्रोफाइल आ जाएगा जो आपको फिलअप करना है, आपका personal information, personal details, educational details, family details. इसे आगे की प्रोसेस, अ, मैंने नहीं की है क्योंकि मुझे इसके लिए अप्लाई नहीं करना है, तो I thought, अ, क्यों, अ, फालतू में ये सारी चीज़ें की जाए। तो आप अगर अप्लाई कर रहे हो तो ये सारी चीज़ें आप पूरा डिटेल्स अच्छे से फिल करके नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद शायद आपको और भी, अ, जो चीज़ें हैं, रिक्वायरमेंट है, उसके बारे में पूछा जाएगा। ऐसे आप जाकर इन पर्टिकुलर पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकते हो और, अ, you know, अ, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो CIS के लिए। तो ये जो JOB OPENINGS हैं ये अभी इंडिया के लिए है और बेसिकली इंदौर लोकेशन के लिए ये ओपनिंग्स हैं। आपको मैं एक और वीडियो पोस्ट करूंगी इस वीडियो के साथ साथ जिसमें CIS के बारे में, साइबर, CYBER INFRASTRUCTURE लिमिटेड के बारे में मैं आपको, अ, थोड़ा सा और नॉलेज दे दूंगी कि ये कंपनी क्या करती है, इसकी कोर वैल्यूज़ क्या है, इसका एक डिस्क्रिप्शन मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, वो भी आप प्रेजेंटेशन या कहें वीडियो तो ज़रूर चेक कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। ये ओपनिंग्स है, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। आगे की जो भी प्रोसेस रहेगी वो आपको खुद हैंडल करना है, because I am nowhere involve in the process. मुझे बस इस जॉब ओपनिंग के बारे में पता चला था while browsing, while searching for the jobs for you all, so I thought why not to share with you all. तो यही एक कारण है कि मैंने इस जॉब के बारे में आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो अगर आप फिल करते हो फॉर्म तो भी आपको रिप्लाई नहीं आता है, तो वो सारी चीज़ें आपको देखनी है कि आप उसको अच्छे से फिल करें फॉर्म को। हो सकता है कहीं पे जो रिक्वायरमेंट है वहाँ आपका कैंडिडेचर मैच ना करता हो, तो कई बार ऐसा भी हो सकता है कि इस वजह से आपको you know reply ना आए। वो सारी आगे की process you have to take care of it. Okay, so from my end I just wanted to tell you about the openings, about the current openings जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो वेरियस पोजीशन के लिए। तो I think that is all for today. Take good care of yourself and thank you for being a part of Fresh Learning Academy. Don't forget to like, share and subscribe. Bye bye.